बच्चों, हमने पिछली कक्षा में बात की कि उद्योगों के वर्गीकरण के अलग-अलग आधार होते हैं। उसमें हमने कुछ देखा, कच्चे माल के आधार पर वर्गीकरण था, स्वामित्व के आधार पर वर्गीकरण देखा और ऐसे ही अन्य आधार के वर्गीकरण पर हमने बात की। अब इसी पर हम आज चर्चा कर लेते हैं जो परंपरागत बड़े पैमाने वाले औद्योगिक प्रदेश होते हैं। तो ये परंपरागत बड़े पैमाने वाले औद्योगिक प्रदेश कौन से? मतलब जो वृहद और भारी उद्योग होते हैं उनके ये एक ऐसे विस्तृत क्षेत्र होते हैं। हम ये कह सकते हैं कि भारी उद्योग के एक विस्तृत क्षेत्र होते हैं जिन्हें हम बड़े पैमाने वाले औद्योगिक प्रदेश कहते हैं। अब ये जो उद्योग होते हैं या हम जिस क्षेत्र या प्रदेश की अभी बात कर रहे हैं, इस प्रदेश में जितने भी जो उद्योग स्थापित होते हैं वो वहाँ पर कोयला क्षेत्र के निकट ही स्थापित किए जाते हैं। हम सभी को पता है कि उद्योगों के लिए ऊर्जा जो है वो एक अनिवार्य तत्व है। वहाँ जितनी भी जो मशीन या उपकरण जो चलाए जा रहे हैं उन सब के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता है और ये ऊर्जा का प्रमुख स्रोत हम कहें या सोर्स जो है ये हमें कोयले से प्राप्त होता है। और वर्तमान में भी हालांकि बहुत सारे इसके सब्स्टिट्यूट जो हैं वो खोज लिए गए हैं, चाहे हम सौर ऊर्जा की बात करें, पवन ऊर्जा की बात करें या न्यूक्लियर ऊर्जा की बात करें, ऐसे ही बहुत सारे जो हैं वो ऊर्जा के वैकल्पिक सोर्स जो हैं वो हमें मिल गए हैं और उनका उपयोग भी किया जाता है। लेकिन अभी भी कोयले का जो महत्व है वो कम नहीं हुआ है। आ, हम वर्तमान समय में देखें तो कोयला जो है वो आपके ऊर्जा का एक महत्वपूर्ण स्रोत है और इसी कारण ये जो बड़े पैमाने वाले औद्योगिक प्रदेश होते हैं इनमें हम देखते हैं कि अधिकांश जो उद्योग हैं वो इन कोयला क्षेत्रों के निकट ही स्थापित किए जाते हैं। फिर वो कौन-कौन से उद्योग हैं तो हम बात कर लें, जैसे धातु पिघलाने वाले उद्योग हैं, भारी इंजीनियरिंग उद्योग होते हैं, हम लौह इस्पात उद्योग की बात कर सकते हैं, रसायन उद्योग हो गया या वस्त्र उद्योग हो गया, ये ऐसे ही भारी उद्योग हैं जो कोयले के क्षेत्र के निकट जो हैं वो स्थापित किए जाते हैं। अब चूंकि इन उद्योगों में या इस औद्योगिक प्रदेश में हम कहें कि कोयले को ऊर्जा के स्रोत के रूप में महत्वपूर्ण रूप से इस्तेमाल किया जाता है, उपयोग किया जाता है, इसीलिए यहाँ पर जितने भी जो उद्योग स्थापित किए जाते हैं उन्हें हम धुएं की चिमनी वाले उद्योग कहते हैं।
या सामान्यतः यदि हम इमेजिन करें, अपनी कल्पना में लेके आएँ कि कोई औद्योगिक प्रदेश है या किसी बड़े पैमाने के एक वृहद उद्योग की हम कल्पना करते हैं तो आ, हमारे दिमाग में, हमारी कल्पना में जो है वो बड़ी-बड़ी, बड़े-बड़े कारखाने और उन कारखानों में लगी जो चिमनियाँ हैं और उन चिमनियों से निकलते हुए धुएँ, विषैले धुएँ जो हैं वो हमारी कल्पना में आ जाते हैं। तो कुछ ऐसा ही आ, इन उद्योगों के साथ भी होता है, क्योंकि ये वृहद पैमाने के उद्योग हैं, वृहद पैमाने पर उत्पादन किया जाता है और कोयला जो है ये ऊर्जा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो नेचुरली है कि जहाँ पर कोयले को जलाया जाएगा तो वहाँ पर बहुत बड़े पैमाने पर धुएँ का निष्कासन जो है वो हमें देखने को मिलेगा। और यही कारण है कि इन उद्योगों को हम धुएँ की चिमनी वाले उद्योग भी कहते हैं। तो आपसे बोर्ड परीक्षा के हिसाब से ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि धुएँ की चिमनी वाले उद्योग किन्हें कहा जाता है। तो आपका उत्तर होगा जैसे रसायन उद्योग हो गया, भारी इंजीनियरिंग उद्योग की हम बात करें या फिर वस्त्र निर्माण उद्योग की हम बात करें या रसायन उद्योग की बात करें, तो ये सभी जो हैं ये आपके धुएँ की चिमनी वाले उद्योग के अंतर्गत आएंगे। अब जब हम बात कर रहे हैं कि परंपरागत बड़े पैमाने वाले औद्योगिक प्रदेश, तो क्या पहचान होगी या हम किस क्षेत्र को आ, इस परंपरागत बड़े पैमाने वाले औद्योगिक प्रदेश कह सकते हैं? तो हम यहाँ पर ये देखेंगे कि यहाँ रोजगार का जो स्तर होता है वो बहुत उच्च होता है, या हम कहें कि बहुत अधिक बृहद पैमाने पर लोगों को रोजगार उपलब्ध हो पाता है। और वो इसलिए कि ये भारी उद्योग हैं, वृहद उद्योग हैं, यहाँ पर वृहद पैमाने पर या बहुत बड़े स्तर पर जो है वो उत्पादन का कार्य किया जाता है। और जब बहुत बड़े पैमाने पर उत्पादन का कार्य होगा तो स्वाभाविक है कि यहाँ पर बहुत सारे श्रमिकों को रोजगार भी उपलब्ध हो पाएगा, रोजगार मिल पाएगा। इसलिए इसकी एक महत्वपूर्ण पहचान हम कह सकते हैं कि यहाँ पर रोजगार का स्तर या इसका अनुपात जो है वो बहुत अधिक होता है। फिर हम बात करते हैं कि यहाँ पर उच्च घर घनत्व के कारण जो आवास की समस्या है वो उत्पन्न हो जाती है। भाई इस प्रकार के जो भारी उद्योग हैं ये हम देखेंगे कि यहाँ पर जो जनसंख्या का घनत्व है वो बहुत अधिक पाया जाता है और इसी कारण तो ये ऐसे क्षेत्र में स्थापित किए जाते हैं जहाँ पर जनसंख्या का घनत्व अधिक है और बृहद पैमाने पर उत्पादन कार्य किया जा रहा है, तो कुशल और सस्ते श्रमिक की भी आवश्यकता होती है जो अधिक घनत्व या अधिक जन घनत्व वाले क्षेत्र से प्राप्त हो जाते हैं।
तो इसी कारण से कि और हम दोनों रूपों में देख सकते हैं कि ये इसी क्षेत्र में स्थापित किए जाते हैं। और दूसरी चीज़ जो हमने अभी बात की कि रोजगार का स्तर उच्च होता है या बहुत सारे लोग जो हैं वो इन उद्योगों में निर्माण कार्य में लगे होते हैं। तो बहुत बड़े स्तर पर उत्पादन कार्य हो रहा है, बहुत सारे लोग लगे हुए हैं, तो वो अपने परिवार के साथ उन्हीं क्षेत्रों में ही तो निवास करेंगे, जिसके कारण जनघनत्व बहुत उच्च होता है। और वहाँ पर चूँकि जनघनत्व उच्च हो रहा है, क्षेत्र की समस्या हो जाती है, इस कारण छोटे-छोटे आवास जो हैं वो वहाँ पर देखने को मिलते हैं। और ये छोटे आवास जो हैं, यहाँ पर हमें सुख सुविधाएँ जो हैं वो बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलती। और इसी कारण हम देखते हैं कि अधिक जनघनत्व और इसके कारण छोटे आवास, और ये छोटे आवास जो हैं वो सुविधा विहीन होते हैं या यहाँ पर सुख सुविधाएँ जो हैं वो अपर्याप्त मात्रा में मिलती हैं। अब चूँकि पास-पास स्थित घर हैं, छोटे-छोटे घर हैं या सुविधा विहीन हैं, तो यहाँ पर गंदगी जो है वो बहुत अधिक होती है और इस गंदगी के कारण पर्यावरण प्रदूषण भी होता है। एक तो छोटे आवासों के कारण, सुविधा विहीन आवासों के कारण, और दूसरा ये जो फैक्ट्रियाँ, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियाँ या जो कारखाने हैं उनसे निकलने वाले जो धुएँ हैं उनसे पर्यावरण प्रदूषण तो होता ही है। तो यहाँ पर गंदगी और साथ ही साथ पर्यावरण प्रदूषण भी बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलता है। अब इसकी एक और पहचान हम कह सकते हैं, ये तो हमें इस औद्योगिक प्रदेश में एक नज़रिए में ही यदि हम कल्पना करें तो ये सामान्य सी बात लगती है कि ये सारी विशेषताएँ हमें देखने को मिल जाती हैं। और एक अन्य चीज़ कि बहुत विश्व स्तर पर अब इस, इसकी मांग जो है वो कम होने लगी है और कम होने से इन कारखानों के बंद होने की जो स्थिति है वो उत्पन्न हो रही है। और जब कारखाने बंद होंगे तो स्वाभाविक है कि यहाँ पर जो श्रमिक कार्य कर रहे हैं, इन श्रमिकों के सामने रोजगार की समस्या, नौकरी की समस्या जो है वो उत्पन्न हो जाएगी। तो इस कारण यहाँ पर अब बेरोजगारी की समस्या भी जो है वो उत्पन्न होने लगी है। और साथ ही साथ आ, किसी भी क्षेत्र में बेरोजगारी जो है वो उत्पन्न हो रही है तो लोगों का जो उत्प्रवास है उस क्षेत्र से दूसरी क्षेत्र की तरफ या दूसरे प्रदेश की तरफ जो प्रवास है वो हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर बेरोजगारी की समस्या के कारण उत्प्रवास भी इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता के रूप में हमें दिखलाई पड़ता है।
अब हमने तो बात कर ली कि ये बड़े पैमाने वाले औद्योगिक प्रदेश हैं और इन क्षेत्रों में हमें कौन-कौन सी विशेषताएँ देखने को मिलेंगी। अब एक आध उदाहरण से हम इसे समझ सकते हैं कि ऐसा कोई क्षेत्र विश्व स्तर पर जिसे हम बड़े पैमाने के औद्योगिक प्रदेश के रूप में जिसकी पहचान करते हैं। तो इसके अंतर्गत हम बात करेंगे जर्मनी का रूर कोयला क्षेत्र। जर्मनी देश से आप बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं, यूरोप और यूरोप के अंदर जर्मनी। और इस जर्मनी में आपको रूर नदी जो है वो यहाँ पर दिखलाई पड़ रही होगी और इस रूर नदी के पूरे आसपास का जो क्षेत्र है वो रूर बेसिन के नाम से जाना जाता है। और ये एक ऐसा क्षेत्र है जो हम कह सकते हैं कि कोयले और लौह अयस्क इन दोनों के दृष्टिकोण से ये रूर बेसिन जो क्षेत्र है ये बहुत संपन्न क्षेत्र है और इसी कारण से हम कह सकते हैं कि ये सिर्फ जर्मनी ही नहीं पूरे यूरोप की एक औद्योगिक धुरी के नाम से जाना जाता है। तो आज हम इस रूर कोयला क्षेत्र पर बात करते हैं या रूर क्षेत्र के अंतर्गत हम बात करते हैं कि यहाँ इसकी क्या-क्या विशेषताएँ देखने को मिलती है और अब वर्तमान समय में यहाँ कौन सी समस्याएँ जो है वो उत्पन्न हो रही हैं। तो जर्मनी का जो ये रूर कोयला क्षेत्र है, चूँकि अभी हमने बात की कि इस रूर बेसिन में जो कोयले के भंडार हैं वो बहुत अधिक मात्रा में मिलते हैं, कोयले के दृष्टिकोण से बहुत संपन्न क्षेत्र है, इसीलिए इसे जर्मनी का काला प्रदेश भी कहते हैं। और कोयले के साथ-साथ चूँकि अधिकांश जो लौह इस्पात के कारखाने हैं वो इसी क्षेत्र में ही स्थापित हैं और यहाँ का जो लगभग 80% प्रोडक्शन है, 80% उत्पादन इसी क्षेत्र में ही किया जाता है। अब चूँकि कोयला और लौह इस्पात दोनों के दृष्टिकोण से ये एक संपन्न क्षेत्र है, इसलिए भी हमने देखा कि ये सिर्फ जर्मनी ही नहीं यूरोप की भी औद्योगिक धुरी है और हम कह सकते हैं कि पूरे यूरोप की अर्थव्यवस्था का ये प्रमुख आधार है। अब वर्तमान में यहाँ कौन-कौन सी समस्याएँ जो हैं वो उत्पन्न हो रही हैं। चूँकि अभी ही हमने बात की कि कोयला संपन्न क्षेत्र और इसके कारण जितने भी जो लौह इस्पात कारखाने हैं वो यहीं पर स्थापित हैं और लगभग 80% प्रोडक्शन जो है वो यहाँ पर होता है। तो जब यहाँ पर कोयला या लौह अयस्क की कमी देखने को मिली तो इसे राइन नदी के माध्यम से या हम कहें कि जल मार्ग के माध्यम से इसे उत्तरी अमेरिका के क्षेत्र से भी यहाँ पर कच्चा माल आयात करके यहाँ जो उत्पादन का कार्य है वो अनवरत रूप से जारी रहा। लेकिन अब चूँकि कोयला और लौह अयस्क ये दो ऐसे महत्वपूर्ण खनिज हैं या संसाधन हैं। हमें पता है कि अथाह रूप में हमारे पृथ्वी के भूगर्भ पर नहीं है। जैसे जैसे यदि हम इनका शोषण करते जाएँगे और अविवेकपूर्ण दोहन या शोषण की हम बात करें कि बिना सोचे समझे हम इनका दोहन करते जाएँगे तो इन फ्यूचर इसकी समस्या जो है, कमी की समस्या हमें देखने को मिलेगी। ये अपर्याप्त रूप में हमारे पास उपलब्ध हैं। तो ठीक ऐसा ही इस क्षेत्र के भी साथ हो रहा है कि बहुत समय तक तो इन्होंने आयातित या आयात करके कच्चे माल के माध्यम से ये जो लौह इस्पात कारखाने हैं या उद्योग को स्थापित किया या इसे यहाँ पर उत्पादन का कार्य जो है वो जारी रखा। लेकिन अब ये वर्तमान में जो समस्या उत्पन्न हो रही है कि कोयला जो है उसकी मांग में कमी हो रही है और साथ ही साथ जो लौह अयस्क है वो भी समाप्त हो रहा है। तो इसके कारण अब जल मार्ग से जितना हो सके वो कच्चे माल का आयात करके ये उत्पादन कार्य ये कर रहे थे। लेकिन अब प्रदूषण और यहाँ के जो कारखाने या उद्योग हैं उनसे औद्योगिक अपशिष्ट जो इंडस्ट्रियल वेस्टेज निकलता है उसकी जो समस्या है वो प्रमुख रूप से यहाँ पर हमें उत्पन्न देखने को मिलती है। और यहाँ का जो इन सभी समस्याओं के कारण यहाँ के पूरे औद्योगिक ढांचे में भी हमें अब परिवर्तन देखने को मिलता है, क्योंकि उत्पादन में भी कमी आ गई है, संसाधनों में कमी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर जो कोयला और लौह इस्पात यहाँ की धुरी थे, अब उसकी जगह जो नए उद्योग हैं उन्होंने इसकी जगह ले ली है। अभी हमने बात की ना कि औद्योगिक ढांचे में परिवर्तन, तो कोयला और इस्पात ये दोनों के समाप्त होने के बावजूद अब औद्योगिक ढांचे में परिवर्तन के द्वारा यहाँ पर जो चूँकि ये जर्मनी और यूरोप की अर्थव्यवस्था का आधार है तो इसे स्टेबल किया जा रहा है, या हम कह सकते हैं कि औद्योगिक ढांचे में परिवर्तन करके जैसे लौह लौह इस्पात और कोयले की जगह अब यहाँ पर जो ओपेल कार, आपने जर्मन कार के बारे में तो सुना ही होगा, तो यहाँ पर प्रमुख रूप से जो ओपेल कार है इसके निर्माण या ये जो विनिर्माण उद्योग है ये विकसित हो रहा है। ओपेल कार बनाने के जो कारखाने हैं या उससे संबंधित जो हम विनिर्माण उद्योग की बात करते हैं ये विकसित हो रहे हैं। और इसके साथ ही साथ जो नए रासायन नए रासायनिक उद्योग हैं और शिक्षा के क्षेत्र में भी अब यहाँ उन्नति हो रही है या प्रगति हो रही है और बहुत सारे बाहरी देश से भी लोग जो हैं वो इस क्षेत्र की तरफ आकर्षित हो रहे हैं और यहाँ पर नई नई यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, विश्वविद्यालय स्थापित किए जा रहे हैं। तो शिक्षा के क्षेत्र में नए नए रासायनिक उद्योग के क्षेत्र में और ओपेल कार जो है आ, उसके संबंध में या उसका जो विनिर्माण उद्योग है वो यहाँ पर अब हमें विकसित अवस्था के रूप में देखने को मिलता है। और इसी कारण से यहाँ पर एक नए, हम कह सकते हैं बड़े-बड़े बाजार या उत्पादक क्षेत्र के रूप में ये जो जर्मनी का रूर क्षेत्र है ये अब हमें विकसित अवस्था में देखने को मिलता है। इन सब के बाद हम बात कर लेते हैं उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग। उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग मतलब हमें आ, समझ में आ रहा है कि हाई टेक्नोलॉजी वाले जो इंडस्ट्रीज होती हैं। आज की जो युवा पीढ़ी है, हम कह सकते हैं कि वर्तमान युवा पीढ़ी का ये उद्योग है। यहाँ पर ये ऐसे उद्योग होते हैं जहाँ पर नीले कॉलर श्रमिक हैं, उनकी संख्या बहुत कम होती है और साथ ही सफ़ेद कॉलर श्रमिक जो हैं ये बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलते हैं, क्योंकि ये हाई टेक्नोलॉजी वाली इंडस्ट्रीज़ हैं। आप अभी वर्तमान में देखेंगे तो यदि आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आती है, उसका कोई पार्ट्स ख़राब हो जाता है और यदि आप उसे ठीक कराने के लिए लेकर जाते हैं तो यहाँ पर ऐसे कार्य करने वाले कर्मचारी आपको देखने को मिलेंगे कि उस गाड़ी का पूरा रिपेयरिंग का काम जो है वो मशीनों के द्वारा किया जाता है और वहाँ पर जो श्रमिक मिलते हैं, कर्मचारी जो मिलते हैं, उनकी शर्ट पर एक दाग भी नहीं होता। ये जो निर्माण क्रियाएँ हैं उच्च प्रौद्योगिकी के अंतर्गत, इसे हम नई पीढ़ी की देन कह सकते हैं और ये एक ऐसे उद्योग हैं जिसमें हाई टेक्नोलॉजी की आवश्यकता तो होती ही है और साथ ही साथ इसमें रिसर्च और डेवलपमेंट इसका कार्य किया जाता है। मतलब जो भी कार्य हो रहा है इसमें रिसर्च के द्वारा नए नए जो और टेक्नोलॉजीज हैं और उसमें विकास कैसे किया जाता है, इस पर कार्य किया जाता है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि जो उन्नत वैज्ञानिक और इंजीनियरिंग उत्पाद हैं, मतलब जितने भी इंजीनियरिंग प्रोडक्ट हैं और जो साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल जो प्रोडक्ट होते हैं, ये सभी इस उद्योग के अंतर्गत आते हैं। हाँ, इसकी विशेषताओं पर हम बात करें तो हम देखेंगे कि इसमें जितने भी जो उत्पाद प्राप्त होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा स्किल्ड जो लेबर्स हैं या हम कहें स्किल्ड कर्मचारियों की आवश्यकता होती है, स्किल्ड श्रमिकों की आवश्यकता होती है, जो बहुत ही दक्ष और कुशल होते हैं अपने कार्य करने में। और संपूर्ण जितने भी यहाँ पर लेबर्स क्लास जो काम करते हैं उसका लगभग जो अधिकतर भाग है, हमने जैसा बताया कि सफ़ेद कॉलर श्रमिकों का होता है। इसमें कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन या जिसे हम सीएडी कहते हैं, इसका निर्माण किया जाता है और इसके अंतर्गत जो हाई टेक्नोलॉजी है उसका प्रयोग किया जाएगा। और इसमें जो यंत्र हैं वो मानव मतलब रोबोट के द्वारा ही बहुत सारे कार्य जो हैं वो किए जाते हैं। और साथ ही साथ जो सीएडी की बात की हाँ, इसका भी कार्य इसमें किया जाता है, इसके अंतर्गत किए जाने वाले जो निर्माण कार्य हैं और साथ ही धातु पिघलाने और शोधन के जो इलेक्ट्रॉनिक नियंत्रण हैं और अभी-अभी जो नए रासायनिक और औषधीय उत्पाद हैं वो भी इसके अंतर्गत, इस उद्योग के अंतर्गत ये महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। अब हम देखते हैं कि ये जो ऐसे उद्योग होते हैं ये प्रौद्योगिकी ध्रुव के नाम से जाने जाते हैं। प्रौद्योगिकी ध्रुव या जिनको हम टेक्नोपोल्स कहते हैं, चूँकि ये एक उच्च तकनीक आधारित औद्योगिक क्षेत्र हैं, जो भी जहाँ पर एक प्रकार के कार्य किए जाते हैं, एक तरह से कार्य किए जाते हैं, वो पूरा क्षेत्र जो है उस औद्योगिक क्षेत्र को हम कॉम्प्लेक्स कहते हैं। और जहाँ पर ऐसे कॉम्प्लेक्स जहाँ पर हाई टेक्नोलॉजी प्रोडक्शन किए जाते हैं या इस प्रकार के विनिर्माण उद्योग स्थापित होते हैं, वो प्रौद्योगिकी ध्रुव या टेक्नोपोल्स के नाम से जाने जाते हैं। और बच्चों, आपने सिलिकॉन वैली का नाम तो बहुत अच्छी तरह से सुना होगा। आ, हम देख पा रहे हैं मानचित्र पर भी यूएसए या संयुक्त राज्य अमेरिका में जो सिलिकॉन वैली है, सिलिकॉन घाटी है, वो इस प्रौद्योगिकी ध्रुव टेक्नोपोल्स के लिए बहुत ही फेमस है। और जब हम अपने भारत पर, भारत के संदर्भ में बात करें तो भारत की जो सिलिकॉन वैली के नाम से जिसे जाना जाता है वो आपका कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है। इस क्षेत्र में हम देखते हैं इस प्रकार के जो टेक्नोपोल्स हैं या हाई टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रीज जो हैं वो जो प्रमुख नगर होते हैं उनके परिधि क्षेत्र में ही प्रमुख रूप से विकसित होते हैं। तो भाई ये परिधि क्षेत्र में ही क्यों विकसित होते हैं? तो इस पे हम बात करें कि चूँकि जब हम कोई भी विकसित नगर या नगर के बाहर, बाहरी क्षेत्र में जाते हैं तो उस बाहर, बाहरी क्षेत्र के बाद फिर एक ग्रामीण इलाका आ जाता है।
तो एक प्रकार से ये दोनों को मर्ज करने का काम करता है परिधि क्षेत्र जो है। तो यहाँ पर इस क्षेत्र में बहुत अधिक कुशल श्रमिक और कुशल होने के साथ साथ सस्ते श्रमिक भी मिल जाते हैं। और दूसरी चीज़, ये यातायात और संचार के साधन के दृष्टिकोण से बहुत अधिक विकसित होता है। यहाँ पर नगरीय क्षेत्र में हम देखेंगे कि भूमि का जो मूल्य है वो बहुत अधिक होता है, लेकिन इस परिधि क्षेत्र में आ जाए हम नगर के बाहरी क्षेत्र में तो हम देखेंगे यहाँ पर भूमि जो है वो सस्ती हो जाती है। यहाँ पर हम देखेंगे इस टाइप की जो इस टाइप की जो उद्योग होते हैं वो बहुत ही बड़े तो होते ही हैं, बड़े-बड़े भवन होते हैं, कारखाने, मिल्स जो होते हैं, और यहाँ पर जो स्टोरेज एरिया होता है, भंडार क्षेत्र जो होते हैं, इसके स्थान पर जो आधुनिक हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जो भी कार्यालय और यहाँ की प्रयोगशालाएँ होती हैं वो बहुत ही नीट एंड क्लीन, साफ सुथरे देखने को मिलेंगे हमें। और अभी की जो भी प्रादेशिक और स्थानीय विकास की योजनाएँ बनाई जा रही हैं, आ, मतलब हम चाहे विश्व स्तर पर बात करें या राष्ट्रीय स्तर पर, तो उसमें इस प्रकार के नियोजित व्यावसायिक पार्क का या कॉम्प्लेक्स का निर्माण जो है वो किया जा रहा है। तो ये हो गई बात उच्च प्रौद्योगिकी उद्योग की या हाई हाई टेक्नोलॉजी इंडस्ट्रीज की।